दोस्तों, ये नासिक के रहने वाले अनंत खैनार, जो cotton से बने sculpture बनाने के लिए जाने जाते हैं। अब दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि cotton तो इतनी हल्की होती है तो उससे मूर्तियां कैसी बनाई जा सकती है। तो आपको बता दें कि इन्होंने एक ऐसा सोल्यूशन तैयार किया है जो cotton को सख्त बना देता है। और आनंद खैनार मूर्ति बनाने के लिए सबसे पहले उसका ढांचा बना लेते हैं और फिर उसके ऊपर cotton लगाकर उसे तैयार कर देते हैं। और हाँ, इन्होंने महात्मा गांधी का 22 किलो cotton और 7.5 फुट लंबा शानदार sculpture भी बनाया है और इनका नाम Guinness Book of World Record में भी शामिल है।